आप लोग एक लाफिंग स्टॉक बन चुके हैं कि एक इतने बजट आपका खर्च हो गया, इतने पैसे उड़ा दिए हैं कि आप अपनी आईटी टीम को भी पैसे नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए उनको ऐसे चीप ऑडियो क्लिप्स जनरेट करने पड़ रहे हैं।
जम्मू कश्मीर में एलजी भी ये कह रहे हैं, जो लोग जम्मू कश्मीर में शांति भंग करने की कोशिश कर रहे हैं उनको कानून के मुताबिक सख्ती से निपटा जाएगा। भारत की छवि खराब करने की कोशिश की जा रही है।
भारत की छवि तब खराब होती है जब एलजी हों, हमारे संवैधानिक पद पे रहे हुए गवर्नर हों, वो अपनी सीट की जिम्मेदारी, कुर्सी जो मिली है, जो उसके साथ जिम्मेदारी मिली है, उसका पालन करेंगे।
हम्म।
जिस तरीके से बार-बार वादा जम्मू और कश्मीर की जनता को किया गया और जम्मू और कश्मीर के हितों के खिलाफ काम हुआ है, अभी भी स्टेटहुड बहाल करने के लिए वो जो आतुरता होनी चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको कहा है, वो नहीं दिखाई दे रहा है। तो अगर दूसरों के ऊपर टीका टिप्पणी करने की बजाय अगर सही मायने में जम्मू और कश्मीर की विकास और प्रगति को देखेंगे तो उसको स्टेटहुड बहाल करेंगे।
कनाडा की एक मीडिया रिपोर्ट में ये कहा गया है कि निज्जर की हत्या के बारे में पीएम मोदी जानते थे।
अब ये कनाडा की यह हालत हो गई है कि पूरी दुनिया उनसे विश्वास खो बैठी है, कैनेडियन लीडरशिप पे विश्वास खो बैठी है, यहाँ तक कि कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर का विश्वास उनकी खुद के पार्टी लीडर्स में नहीं है। तो आए दिन एक नया आरोप बनाते हैं, आए दिन एक नई साजिश करते हैं। वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको कहीं ना कहीं लगता है जो एंटी इंडिया थॉट प्रोसेस रखने वाले कनाडा में बैठे हैं वो उन पे विश्वास जताकर उनको वापस सरकार में बना देंगे। वो उनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है और मैं नहीं मानती हूँ इस पर हमें ज़्यादा टीका टिप्पणी करनी चाहिए, क्योंकि हमारे राष्ट्र में जो भी हुआ है law and order and international law and order and rules and regulations के मुताबिक हुआ है।
आरोप लगाए हैं। गौतम अडानी ग्रीन ने इस पर कहा है, संयुक्त राज्य अमेरिका के न्याय विभाग और संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिभूति विनिमय आयोग ने हमारे बोर्ड के सदस्य गौतम अडानी, सागर अडानी के खिलाफ न्यूयॉर्क में पूर्वी जिले के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका के जिले न्यायालय में ये सब अपराध।
देखिए, जिस तरीके से आरोप सिद्ध हुए हैं, कन्विक्शन हुआ है, इंडाइटमेंट हुआ है, काश अगर हमारी खुद की इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज जब इस तरीके की रिपोर्ट सामने आई थी उस पर इन्वेस्टिगेशन करते, फ्री एंड फेयर मैनर में करते हैं। एक जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस की बात करते हैं, कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं, कॉर्पोरेट अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, उसको ध्यान में रखकर अगर इंडस्ट्रियलिस्ट पे कोई कार्रवाई, कार्रवाई इन the sense कि उनसे कहें नियम कानूनों का पालन करें, पर हमने देखा कैसे एजेंसीज भी उनको डिफेंड करने में लगी हुई थी। सेबी आज तक उन पे आरोप नहीं सिद्ध कर पाई है, बल्कि दूसरे कोर्ट्स में वो आरोप सिद्ध हो गए हैं। उन पे कहा जा रहा है लाखों करोड़ों उन्होंने खर्च किए हैं ब्यूरोक्रेसी में, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स पे कॉन्ट्रैक्ट्स लेने के लिए, सोलर पावर कॉन्ट्रैक्ट्स लिया, और वो उन्होंने इन्वेस्टर्स को, यूएस इन्वेस्टर्स में जो बॉन्ड्स थे जिससे वो पैसा कलेक्ट कर रहे थे, उन्होंने उसको रिवील नहीं किया है। ये अगर अदानी पे इस तरीके के गंभीर आरोप लगते हैं और इंडाइटमेंट होता है, ये हमारे देश के लिए, देश की क्रेडिबिलिटी के ऊपर प्रश्न चिन्ह उठता है। सालों से कमाई हुई क्रेडिबिलिटी, सालों से कमाई हुई इज्जत एक इंडस्ट्रियलिस्ट की वजह से गंवा देना, मैं मानती हूँ बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। इंडस्ट्रियलिस्ट बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट विकास करें, इंडिया, इंडिया की प्रगति में उनका योगदान रहे, पर इस तरीके से जो इंडिया में ही इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए था, आज विदेशों में डंका बज रहा है। ये बेहद ही शर्मनाक है, दुखद है और मैं उम्मीद करती हूँ कि without losing any more time Indian agencies थोड़ा स्पाइन दिखाकर उनको सही कॉर्पोरेट गवर्नेंस के अंतर्गत उनसे अकाउंटेबिलिटी मांगेंगी। और ये कौन से गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं जिनको ब्राइब दे देकर आज यहाँ तक पहुंचाया कि उनके पास इतने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं कि दुनिया भर के सबसे अमीर आदमी बन चुके हैं।
राजस्व मंत्री ने ये बताया कि मामला 2009 का है। पिछली सरकार ने कुछ ऐसे फैसले लिए थे भाजपा कार्यकाल में जिसकी वजह से ये स्थिति पैदा हुई है।
जी देखिए, जो मैं मुख्यमंत्री जी की बात सुन रही थी, उन्होंने कहा कि ये काफ़ी सालों से चलता हुआ केस है। ये केस आ, इसका नहीं है कि हिमाचल प्रदेश सरकार पैसे नहीं दे पा रही है, ये केस इसका है क्योंकि डिस्प्यूट पेमेंट के ऊपर है कि क्या अमाउंट पेएबल है और वो काफ़ी सालों से कोर्ट्स में चल रहा है। ये भारतीय जनता पार्टी के समय पे हुआ है और मैं इस पे भारतीय जनता पार्टी बनाम कांग्रेस नहीं करना चाहूँगी, पर बीजेपी क्योंकि उनकी आदत पड़ गई है कि समोसा से लेकर कोर्ट के ऑर्डर्स को लेकर राजनीति करते हैं, तो उनको ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि ये हिमाचल प्रदेश की आस, अ, के, की, अ, जिम्मेदारी को ध्यान में रखते हुए वो इस पर बातचीत करें या राजनीतिक पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश करें। ये सालों से चला हुआ मामला है, हर सरकारें करती आई हैं और उसमें साथ देंगे रादर देन इस पर राजनीति करेंगे।
महाराष्ट्र में अभी चुनाव हो चुके हैं, झारखंड में भी अब नतीजों का इंतजार है, लेकिन exit poll बता रहे हैं कि बीजेपी के पक्ष में सरकारें बन रही हैं।
देखिए, सारे exit polls जब से काफ़ी सालों से जो आ रहे हैं, हर जनरल इलेक्शन में फेल हुए हैं। ये exit polls फिक्स्ड मैचेस हैं, ये exit poll स्कैम कराते हैं, स्टॉक मार्केट में निवेश, निवेश बढ़वाते हैं, प्रॉफिट, प्रॉफिट बुकिंग कराते हैं और जो रिटेल इन्वेस्टर है उनके लिए लॉसेस कराते हैं। ये सारा मैनिपुलेटेड गेम चल रहा है जो हमने लोकसभा चुनाव में बोला था। 400 पार कर exit polls दिखा रहे थे, 240 पे भारतीय जनता पार्टी आई। फिर हमने, हमने हरियाणा में भी देखा वही माहौल। तो आ, मैं exit polls पे चर्चा ना कर कर जो जनता ने हमें प्यार दिया है, जो जनता ने हमें विश्वास लोकसभा में दिखाया, वही प्यार आगे बढ़ेगा और विधानसभा में एक नया इतिहास गढ़ेगा। हम बहुत कॉन्फिडेंट हैं कि हमें सरकार बनाने का वहाँ की जनता मौका देगी, क्योंकि वो आक्रोशित हैं सरकार से जिन्होंने सिर्फ भ्रष्टाचार किया है, हमारी इंडस्ट्रीज़ को दूसरे राज्यों में भेजा है, हमारे युवाओं को बेरोजगार रखा है, लॉ एंड ऑर्डर व्यवस्था कोलैप्स हो चुकी है, महंगाई बढ़ चुकी है और महिलाओं को लेकर, महिलाओं के आत्मसम्मान को लेकर जो लड़ाई हम लड़ रहे हैं, किसानों की लड़ाई लड़ रहे हैं, उससे जनता हम पर विश्वास जताएगी। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, जो इतने सारे खोखे गुजराती कारोबारी से आ रहे हैं महाराष्ट्र में, वो जनता देख रही है, जिसके ऊपर विनोद तावड़े जी ताव मचा रहे हैं और पैसे लुटा रहे हैं, वो सब जनता देखकर जनता ने हम पे विश्वास जताया है और हमें वोट देगी और बहुमत देगी और हमारी सरकार चलेगी।
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.